Hello kids, good morning, welcome students in our virtual class. Students, do you know what we learned today? Yeah, today we will learn about, we will learn about greater than, less than and equal to. Okay students, आज क्या पढ़ेंगे हम लोग, greater than, less than and equal. So, बच्चों, आज हम इस chapter को एक story के तुरू रीड करेंगे. Okay, so now let's start. O, यह क्या है? यह किता सुन्दर पॉंड है, है ना? और इसमें और क्या है? इसमें colorful और धीर सारी fishes हैं. है ना? दिखराना बच्चों आपको? Yes. कितनी fishes हैं इसमें? Count करके देखें. Yes. Now start. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. टोटल कितनी fishes हैं? Thirteen. कितनी fishes हैं टोटल? Thirteen. Yes. बच्चों आपको फिश पे आप लोगों ने एक पोएम सुनी हैं ना? सबने सुनी है? Yes. तो चलिए आज हम लोगों पोएम एक बार रिपीट करते हैं. Ready? Yes. मच्चली जल की रानी है जीवन उसका पानी है हाथ लगाओ डर जाएगी बाहर निकालो मर जाएगी अच्छी है पोएम? Yes. तो बच्चों आपको पता है मच्चली जो है उसको किस चीज की नीड होती है सबसे ज़्यादा? पानी की मच्चली बिना पानी के नहीं रह सकती है वो पानी के अंदर ही पानी के अंदर ही फिश को ऑक्सिजन मिलती है जिससे वो सांस लेती है ठीके बच्चों ओ ये फिश के बीच में कौन आ गया? ये कौन सा एनिमल है? आरे ये तो ऐलिगेटर है अलिगेटर को तेक कि सारे फिश तो डर गई और जब वो डर गई तो वो इधर उदर भागने लगी भागते भागते सभी फिश दो ग्रूप में डिवाइड हो गई हैं देख रहे हैं न बच्चों आप लोग कि दो ग्रूप में बट गई है सारी फिश? येस तो चले पहले हम लोग काउंट करते हैं कि फर्स्ट जो आपके राइड साइड बे ग्रूप है उस ग्रूप में कितनी फिश हैं? काउंट करें? येस 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 आपके राइड साइड में कितनी फिश हैं? 7 और लेफ साइड में 1, 2, 3, 4 लेफ साइड में 4 फिश हैं और राइड साइड में 7 फिश हैं तो लेफ साइड में 4 फिश आई और राइड साइड में 7 फिश आई इन फिशिस को देखकर क्रोकोडाइल को क्या लगी? भूख लग गई उसको लालाच आ गया उसने इन मचलियों को खाने के लिए सोचा उसने सोचा पहले मैं कौन से ग्रूप को खाऊं? ज्यादा या कम? तो पहले उसने ग्रूप को काउंट किया कि किस ग्रूप में ज्यादा फिश है और किस ग्रूप में कम फिश है तो उसने पहले काउंट किया पहले उसने अपने राइड साइड के ग्रूप को काउंट किया और फिर उसने अपने लेट साइड ग्रूप में के फिश को काउंट किया इसके लेट साइड में कितनी फिश थी? और राइट साइड में फाइफ तो क्रोकोडाई ने सोचा कि अगर मैं कम फिश को खाऊंगा तो मेरा पेट नहीं भरेगा और जादा को खाऊंगा तो मेरा पेट भर जाएगा तो उसने जो जादा ग्रूप के फिश थी उसको वो खा गया नेक्स्ट एक क्रोकोडाईल आवराया वो चुपचाप उस क्रोकोडाईल को देखता रहा वो जिस ग्रूप में जादा फिश थी उसको वो खाने लगा और जो जिसका क्रोकोडाईल का मूँ बन था उसको हमेशा कम फिश मिलती ये देखकर फिश ने सोचा क्यों ना हम सब एक बराबर ग्रूप में डिवाइड हो जाएं जिससे जो फिश का क्रोकोडाईल का मूँ बन था उसका भी पेट भर जाएगा और दोनों ही में लडाई भी नहीं होगी तो राइट साइड के जो क्रोकोडाईल था उसके ग्रूप में कितनी फिश थी और लेफ्ट साइड क्रोकोडाईल के ग्रूप में कितनी फिश है ये दोनों इक्वल हैं तो क्रोकोडाईल ने क्या किया दोनों क्रोकोडाईल ने दो अपने इपने ग्रूप की फिश को खा लिया और वो दोनों हैपी हो गए, खुश हो गए अच्छी थी स्टोरी बच्चो ओके, तो बच्चो इस स्टोरी से आपको क्या समझाया कि जिस तरफ ज्यादा ग्रेटर नंबर होते है उस सरफ हमें कौन सा ओपन होता है क्रोकोडाईल का क्या ओपन होता है माउत जिधर ग्रेट नंबर होते हैं, ग्रेटर नंबर होता है और जिधर लेस नंबर होते हैं, उधर बंद होता है और अगर दोनों पार्ट में नंबर इक्वल हो तो equal का sign लगता है ओके बच्चो ओके this is our sign of first is greater than and second is less than और आपके जो नीचे sign है वो कहे है equal का तो बच्चो यह story सुनकर आप लोग greater than less than और equal की practice आप लोग अपने घर पर करेंगे ओके students बाई बाई and take care